हेगाईज आज मैं आपको बताने वाली हूं ऐसी साड़िया जो आपके वार्ड्रोब में होना बहुत जरूरी हैं। दोस्तों, चाहीं कितना भी वेस्टर्ण ड्रेस का जमाना आजाएं। लेकिन जो बात हमारी traditional साड़ी में यानि कि हमारी traditional dresses में है वो look कही नहीं आता तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आपके पास ऐसी कौन सी साड़ीया है जो आपके wardrobe में होना बहुत जरूरी है जिससे कि आप एक अलग look में नजर आएं और सुन्दर देखें तो ज्यादा टाइम ना विस्ट करते हूँ मैं आपको कुछ collection दिखाना चाहती हूँ जिसमें हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी वो साड़ीया है जो आपके पास होना most important है दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ daily wear में इस flower print की साड़ियां या georget work की साड़ियां आपके पास होना बहुत जरूरी है अगर आप daily wear में साड़ी wear करते हैं या कभी-कभी साड़ी wear करते हैं daily use में तो आपको इस type की साड़ियां होना जरूरी है इस type की साड़ियां बहुत ही simple होती है और बहुत ही हलके pattern में होती है जो कि आपको पहनना बहुत ही easy हो जाता है तो इस type की साड़ियां अगर आपके पास होती है daily wear के लिए तो बहुत ही अच्छी है ब्रॉकिट वर्क की साड़ी जो कि हमारे फैब्रिक में हलके cut work का design बना होता है उसे कहते हैं ब्रॉकिट वर्क जैसे कि आप देख सते हैं और ये इसी साडी के अंदर ये डिजाइन बना हुआ है. इसे कहते हैं ब्रॉक्ट वर्ग. तो दोस्तो इस तरीके के साडी भी आपके पास होना अच्छी होती है. ये साडी भी आपके पास होनी चाहिए. क्योंकि ये साड़ी जब आप वेयर करते हैं तो आपका लूप बहुत ही अच्छा आता है मेरे पास ये दो साड़ी हैं ब्रॉकेट वर्की जो मैं आपको शो कर रही हूँ और देखिये ओल ओवर साड़ी में इस तरह के कर डिजैन बना हुआ है उसी कपड़े से कट गए तो ये भी बहुत सुंदर पीस लगता है बहुत सुंदर साड़ी लगती है इसको भी आप पहनते हैं तो आपका लूप डिफरेंट आता है और बहुत ही सुंदर लगते हैं तो यह भी हलकी साड़ी है और सेमी फिटेड है इसको आप अच्छी से वेयर करेंगे तो आप बहुत ही सुन्दा रगते हैं तो यह साड़ी भी आपके पास होना जरूरी है जो सब्सक्राइब की साड़ी भी बहुत ही अच्छा लुक देती है और जो इसका फैब्रिक है यह साड़ी के बहुत ही सॉफ्ट होता है तो इसका वर्क होता है उिसका बूंक हुथ ही लाइट कलर में भी ही आविलेगम होती है बहुत ही सुन्दा लगती है यह साड़ी भी बहाने के बाद और इसकादम होती है एक पेस्त आप involvement में होता है ओ्लोर में साथ-थ्रेड फैट व इस टाइप की साडी भी आपके पास अगर होती है तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये साडी आपको जो है बहुत ही प्यारा लूप देती है इस साडी को जो आप फेयर करते हैं तो आप सिलिम भी लगते हैं साथी आप डीसेल लगते हैं तो आपके पास पेस्टल साडी के य इस सारी में बहुत ही सुन्दर साडी आपको आया जैल लॉपद κιे साडी जो इस यह बनारसी आपके भी इता ही जड़ोरी साडी तो यह जो बनारसी साडी है यह बनारसी साडी पहने के बाद आप बहुत ही प्यारे और सुन्दर दिते हैं इन साड़ी को कि बनार चीज घुब सुरत होती है आपको साथी चुन्दर दिखाती है तो होपसो दोस्तो यह भी साड़ी आपको बहुत पसंद आई होंगी तो ऐसी साड़ी भी आपको अपने वार्ड लोग में रखना जरूरी है दोस्तो अब हम बात करते हैं साथ सिल्क साड़ी की जो की बहुत ही खुपसरोत होती है और आप देख सकते हैं यह बहुत ही प्यार तो इसका फैब्रिक है यह भी बहुत अच्छा है यह भी आपकी बॉडर फिटेड है जो कि आपको स्लिम लूप देता है इसमें कहते हैं नीचे बॉडर दिया हुआ है जो कि इसकी सुन्दरता को और बढ़ा रहा है तो यह सारी ओल ओवर देखें तो बहुत ही प्यारा पीस ह मैंचिंग ज्वैलरी मैंचिंग चूल्यों के साथ नहीं सुन्दर लगते हैं तो ऐसी इस टाइप की सारी आपके पास होती है तो आप बहुत ही अलग दिखते हैं और दौस साथी एक और साडी में आपको दिखाती हूँ यह भी साउथ कोर्टन की है तो साडी बहुत ही प् ये पहनने के बाद बहुत ही प्यारा पीस है और बहुत ही सुन्दर लगती है तो इस टाइप की साड़ी भी आपके पास होना बहुत जरूरी है कांजी वरंगी साड़ी को पहनने के बाद जो आपका लुक आता है वो बहुत ही decent और elegant लुक होता है तो अगर आपके पास कांजी वरंगी सारी नहीं है तो इसे आप प्लीज जल्दी से परचेज करिए अपने वाइड्रोब में शामिल करिए क्योंकि कांजी वरंगी सारी बहुत ही सुंदर होती है यह पहनने में थोड़ा सा प्रॉब्लम करती है लेकि जब आप इसे वेर करते हैं तो आप बहुत ही सुन्दर और एलिगेंट नजर आते हैं विच लुक आता है इस सारी से तो इस टाइप की सारी आपके बाब डूब में जरूर शामिल होने चाहिए दोस्तों कॉटन की सारी हम सब के पास जरूर होती है कॉटन की सारी ऐसी होती है जिसे हम पहनते हैं तो बहुत ही सुन्दर नजर आते हैं यह पहनने में थोड़ी दिक्कत जरूर देती है प्लेट्स वगरा बनाने में लेकिन अगर आप इसे अच्छे से वेर कर लेते हैं यह दिखिए कॉटन की सार में मस्ट है इस साड़ी को पहनने के बाद आपको बहुत ही अच्छा फिल होता है और आप सबसे अलग नजर आते हैं मैंने दो साड़ी लिए हुई है एक यलो है और एक ब्लैक है और ब्लैक साड़ी आप देख सकते हैं भी बहुत प्यारा पीस है इसमें जो गोल्डन कलर का अपर दिया है ये इसको और सुंदता पढ़ाता है तो जब आपस साड़ी को वियर करते हैं इसूझच यो आप बहुता ही प्यारे लगते हैं और बहुताए नहीं है थो ईहपने ये यह साड़ी आपको बहुत ही डीसेंट और एलिगेंट लोग देती हैं तो अब बात करते हैं लहंगा साड़ी की लहंगा साड़ी आजकर बहुत ट्रेंड में है जब आप साड़ी पहनना आपको नहीं आता है अच्छे से और कभी ट्रेडिशनल फंक्शन में शादी में आपको जाना है आप के प पहनने के बाद बहुत ही अच्छी लगती है इसमें प्लेट्स बनी हुई आती है लहगा साड़ी में प्लेट्स बनी हुई आती है तो कोई प्रॉब्लम ही होती जस्ट फाइब निट के अंदर यह साड़ी आप वेर कर सकते हैं साथी इसमें अटेच पल्लू भी है चोंकि पहले चरह मुण प्लेटगर के ऊषिसाड़ी आपको लहरा लेंगा साड़ी के वें पात करो इन अचिए बहुती सुंदर फीस होती है और आप इसे मिंट्टों में वेर कर सकते हैं साड़ी को जोकि बहुत प्यारी बनती है और आप भी बहुत ऊंदर है साथी आजके मार्क बताएं कि आपके पास उना मस्ट है जरूरी है क्योंकि यह वो साडिया है जिन्हें अगर आप पहनते हैं तो आप किसी भी पार्टी में फंक्शन में कहीं भी आप चाते हैं तो आप एक अलग नजर आते हैं आपकी परसेटी उभर कर आते हैं तो होपसो दोस्तों मैंने जो आपके बार्ट्रोम में अगर नहीं है तो आप उसे एड कर लीजिए और अगर है तो उन्हें अच्छे से वियर करके आप पार्टी में जाए और अपनी संदर्ता को अपनी परसेटी को और बढ़ाएं तो वोपसो दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी लेकिन दोस्तों अ प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर पसंद आए वीडियो तो कमेट करना ना फिलिए